Hello students, welcome to Magnet Brains. यहाँ पर हम अपनी दुर्वा बुक का नया पार्ट लेकर आए हैं। नया पार्ट कौन है? Bachchon Ke Priya Keshav Shankar Pillai. तो ये जो हम पार्ट पढ़ने जा रहे हैं ये आशा रानी वोहरा द्वारा लिखा हुआ है। ये एक इन्होंने व्यक्तित्व हमारे सामने पेश किया है। ये विधा जो हमारे सामने है, हम ये किसी के पूरे व्यक्तित्व को जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कैसे इंसान थे, क्या थे, उनका क्या-क्या बिहेवियर था बच्चों। जैसे कि आप नाम, चैप्टर के नाम से ही देख रहे हैं कि वो बच्चों को बहुत प्यार करते थे, क्योंकि बच्चों के प्रिय थे, यानी कि बच्चों को वो खुद भी बहुत प्यार करते थे। तो ये सारा पार्ट हम देखेंगे कि यहाँ पर हमको क्या-क्या बताया जा रहा है इस पार्ट में। चलिए देखना शुरू करते हैं कि ये कौन थे और बच्चों के लिए इन्होंने क्या-क्या किया और बच्चे इनको क्यों प्यारे थे। तो शुरू करते हैं ये पाठ हम। बच्चों, तुम डाक टिकट, पुराने सिक्के आदि जमा करते हो ना? मतलब ये आपसे पूछा जा रहा है, क्या आप कभी किसी चीज का कलेक्शन करते हैं? छोटी लड़कियां गुड़ियों का भी संग्रह करती हैं। मतलब जो छोटी-छोटी लड़कियां होती हैं उनके पास बहुत सारी गुड़ियां आपको तरह-तरह की देखने के लिए मिलेंगी, लेकिन ढेर सारी गुड़ियों का संग्रह करना उनके लिए मुश्किल है, क्योंकि एक तो गुड़ियां महंगी होती हैं, दूसरे उन्हें सुरक्षित रहने के लिए जगह भी ज़्यादा चाहिए होती है। अगर हम बहुत सारी गुड़ियों का कलेक्शन, कलेक्शन करें, अब कोई जैसे टिकट्स का कलेक्शन करता है, सपोज हम कोई टिकट का कलेक्ट कर रहे हैं, तो वो क्या होगा, हम उसे एक बुक लेंगे, स्क्रैप बुक, और उसमें चिपका चिपका के रखते जाएंगे। कॉइन्स होंगे अगर, तो भी उन्हें हम एक स्क्रैप बुक में चिपकाते हुए चलेंगे। लेकिन अगर हमें गुड़िया कलेक्ट करनी हो तो, अब गुड़िया तो हम स्क्रैप बुक में चिपका के नहीं रख सकते ना। अब उसके लिए हम जो है ना, हमें बहुत सारी जगह चाहिए होगी, पहली चीज़ तो ये, और दूसरा एक गुड़िया आती भी काफ़ी महंगी है, तो इतना सारा संग्रह करना बहुत मुश्किल है। तो यहाँ पर वो मुझसे हमें बता रहे हैं कि गुड़ियों का कलेक्शन बहुत मुश्किल होता है, लेकिन तब भी ये कलेक्शन हुआ। किसके द्वारा हुआ? keshav shankar pillai जी के द्वारा। देखिए, लेकिन क्या तुमने कभी किसी बड़ी उम्र के पुरुष को गुड़ियों का संग्रह करते देखा है? बच्चे तो खूब करते हैं, मगर बड़ी उम्र का, वो भी पुरुष, महिला हो तो एक बार को समझ में आता है, मगर पुरुष यानी कि एक बुढ़ा व्यक्ति जो है वो गुड़ियों का संग्रह करे। यहाँ मैं तुम्हें उस व्यक्ति के बारे में बताने जा रही हूं जिसने 2, 4, 5, 10 नहीं 5000 से अधिक गुड़ियों का संग्रह किया। मतलब उसका जो संग्रहालय है उसमें 5000 से अधिक गुड़ियां आपको तरह तरह की गुड़ियां देखने को मिलेंगी। सारी दुनिया में घूम घूम कर विभिन्न देशों को से भांति भांति की रंग बिरंगी खूबसूरत गुड़ियों का संग्रह करते थे।
कौन? ये हमारे जो हैं keshav shankar pillai जी। जानते हो ये इतनी सारी गुड़ियां उसने अपने लिए नहीं इकट्ठा की थी, देश विदेशों की विभिन्न विभिन्न वेशभूषा से सजी अपने अपने देश के तौर तरीके वाली खूबसूरत गुड़ियाएं उसने भारतीय बच्चों के लिए ही जमा करी थी। यानी कि वो संग्रह उन्होंने अपने लिए नहीं किया था, वो संग्रह किसके लिए किया था? भारत के बच्चों के लिए, कि वो जान सके, कि वो जान सके कि किस तरह से जो है गुड़िया हर देश में अलग-अलग तरह की गुड़िया होती हैं, उनके पहनावे अलग होते हैं, उनके तौर तरीके अलग होते हैं। तो ये एक तरीके से हमको परिचित करा रहा था दूसरे देश की संस्कृति से। ये गुड़िया हमें किस चीज से परिचित करा रही थी? जिस भी देश की रहेगी उस देश की संस्कृति, पहनावा, तौर, तौर तरीका, इन सबसे हमें परिचित कराता है। तो ये सब हमें बताने की कोशिश किसने करी है जी? अ, शंकर जी ने। चलिए देखिए, इन गुड़ियों को उसने दिल्ली के एक विशाल संग्रहालय में इस तरह सजा रखा है कि बच्चे उन्हें देख सकें। उन्हें बच्चों से प्रेम था, इतना ही नहीं वह उनकी खुशी के लिए भी बहुत सारे काम करते थे और सुबह से शाम तक इन्हीं कामों में लगे रहते थे। तो इन्होंने जो गुड़ियों का संग्रह किया ये दिल्ली में है, जिन्हें कोई भी जाकर बहुत आसानी से देख सकता है। इन्होंने सिर्फ गुड़ियों का संग्रह ही नहीं किया, बच्चों के लिए बहुत से काम किए और हमेशा इन्हीं कामों में ही लगे रहे। इस व्यक्ति का नाम था keshav shankar pillai. वही शंकर पिल्ले जो लंबे समय तक संकर्ष वीकली के लिए कार्टून बनाते रहे। तो वो एक कार्टूनिस्ट भी थे कि मतलब एक पत्रिका निकलती थी संकर्ष वीकली, तो इसमें संकर्ष वीकली का मतलब, अब संकर्ष तो शंकर जी के ही नाम से हो गया, और वीकली मतलब सप्ताह में एक बार, साप्ताहिक, वीकली मतलब साप्ताहिक, सप्ताह में एक बार निकलने वाली पत्रिका, उसमें वो कार्टून बनाते थे। वे बच्चों के लिए प्यारी प्यारी पुस्तकें और पत्रिकाएं निकालते थे। मतलब वो बहुत सारी पुस्तकें भी लिखते थे और पत्रिकाएं भी निकालते थे जिसमें बच्चों के इंटरेस्ट की चीजें रहती थी, जैसे गेम्स हो गई, कहानियां हो गई, कार्टून्स हो गई, बहुत सारी चीजें जिन्हें बच्चे पढ़ के बहुत खुश होते थे। उनके लिए चित्रकला प्रतियोगिताएं आयोजित करते थे। सिर्फ भारत के ही नहीं बल्कि सारी दुनिया के बच्चे उन्हें जानते थे। बच्चे ही उनकी कमजोरी थे और बच्चे ही उनकी ताकत, यानी कि उन्हें अगर कोई ताकत मिलती थी तो वो बच्चों के साथ रहकर ही मिलती थी। सारे कामों को प्रोत्साहन भी उन्हें बच्चों के साथ रहकर मिलता था, और अगर कोई कमजोरी थी तो वो भी बच्चे थे, यानी कि अब वो बच्चों के आगे आके बिल्कुल लाचार हो जाते थे। तो इस तरीके से बच्चे ही उनकी स्ट्रेंथ थी और बच्चे ही उनकी वीकनेस भी। keshav shankar pillai का जन्म 1902।
ठीक है, 1902 यानी कि उन्नीस हजार, उन्नीस सौ दो में त्रिवेंद्रम में हुआ। त्रिवेंद्रम विश्वविद्यालय से बीए करने के बाद उन्होंने मुंबई में सिंधिया शिपिंग कंपनी के संस्थापक के निजी सचिव के रूप में नौकरी की। तो ये एक शिपिंग कंपनी है जहां पे शिप्स आते हैं, ठीक है, वहां के जो संस्थापक के निजी सचिव यानी कि सेक्रेटरी बन के भी उन्होंने कार्य किया। साथ ही साथ कानून का अध्ययन और चित्रकला का अभ्यास भी चलता रहा। जब ये काम कर रहे थे तो साथ ही साथ ये वकालत भी पढ़ रहे थे, कानून के अध्ययन कर रहे थे, मतलब वो वकालत भी पढ़ रहे थे और चित्रकला भी सीख रहे थे, क्योंकि इन्हें कार्टून बनाना या पेंटिंग करना बहुत अच्छा लगता था, तो ये साथ साथ में वो भी करते जा रहे थे। कार्टून बनाना उनकी हॉबी थी, यानी कार्टून बनाना हम सभी की हॉबी होती है, कुछ हमारा कार्य फील्ड अलग होता है, वर्क फील्ड अलग रहता है, और हमारी अगर हॉबीज होती हैं तो वो भी हम साथ साथ में अपने रखते हैं। बॉम्बे क्रॉनिकल में उनके कुछ कार्टून छपे तो उन्हें हिंदुस्तान टाइम्स में कार्टूनिस्ट की नौकरी मिल गई। तो उन्होंने अपनी कार्टून्स कुछ कहाँ छापे, बॉम्बे क्रॉनिकल्स में। तो वहाँ वहाँ जब उनकी कार्टून्स देखी गई तो उन्हें हिंदुस्तान टाइम्स में जो है एक कार्टूनिस्ट की जॉब मिल गई। ऐसा पहली बार हुआ था। क्या हुआ था, 1932 से 1946 तक उन्होंने वहां काम किया। वे भारत के पहले कार्टूनिस्ट थे। भाई कार्टून तो बहुत बनाते थे, लेकिन कार्टूनिस्ट के नाम पर फेमस भारत के ये पहले कार्टूनिस्ट थे जिन्हें किसी पत्र में पूरे समय के लिए नौकरी मिली थी। तो पहले क्या होता था, फ्रीलांस काम करते थे, हम कार्टून लेके आते थे, छपवा देते थे, उसके बदले में पैसे मिल जाते, तो ये फ्रीलांस रहता था। लेकिन जो पूरी तरीके से उसी टाइम के लिए उनको पूरे टाइम के लिए सैलरी मिलती थी, यहाँ पे अपने वर्क के लिए इनको तो मिलती ही मिलती थी, मतलब पूरी सैलरी पूरे महीने की उनको मिलती थी। देश विदेश की बड़ी बड़ी हस्तियों पर बनाए उनके कार्टूनों ने सभी का ध्यान अपनी ओर खींचा और शंकर पिल्लई प्रसिद्ध हो गए। तो उनका जो कार्टून थे वो राजनीति से भी संबंधित रहते थे, देश विदेश की राजनीति, लोगों लोगों के बड़े बड़े व्यक्तित्वों के ऊपर रहती थी। तो इस तरीके से उनके कार्टूनों ने क्या हुआ, बहुत से लोगों का ध्यान अपनी तरफ खींचा और वो धीरे धीरे प्रसिद्ध होते चले गए, मतलब उनका नाम फेमस होता चला गया। प्रतिभा छुपी नहीं रह सकती, उसे प्रकट होना ही पड़ता है। अगर हमारे अंदर कोई टैलेंट है तो जाहिर सी बात है पारखी नजर हमको कहीं ना कहीं से ढूंढ लेगी। हम चाहे जितनी भी छुपने की कोशिश करें हम छिप नहीं सकते अगर हमारे अंदर कोई टैलेंट है तो। तो वही उनके साथ भी हुआ। 1946 में इंडियन न्यूज क्रॉनिकल में चले चले गए, जो आप इंडियन एक्सप्रेस है। मतलब ये क्या हुआ, उन्नीस नाइनटीन फोर्टी सिक्स में ये इंडियन क्या कहते हैं आपके न्यूज क्रॉनिकल में चले गए, जो अब कौन से नाम से फेमस है, इंडियन एक्सप्रेस के नाम से फेमस है अब इस समय प्रेजेंट टाइम में। फिर शीघ्र उन्होंने अपनी पत्रिका संघर्ष वीकली निकालनी शुरू कर दी।
अब जब उन्हें पत्रिका, भाई आप अगर एक संपादक के यहाँ काम करेंगे तो आपको सारे प्रोसीजर समझ में आने लगते हैं। तो धीरे धीरे उन्होंने क्या हुआ, अपने नाम से एक पत्रिका निकालनी शुरू कर दी। क्या थी उस पत्रिका का नाम? संकर्ष वीकली। यह अपने ढंग की पहली और अनूठी कार्टून पत्रिका पत्रिका थी, यानी कि ये अलग ही तरीके की पत्रिका थी। क्यों ये अलग तरीके थी? क्योंकि ये सिर्फ बच्चों के लिए थी, कार्टूनों से भरी थी। तो ये आप बोलते हैं ना, बच्चों के ऊपर उस समय इतना तवज्जो नहीं दिया जाता था कि वो भी पढ़ेंगे या जानेंगे। अभी तो बहुत तरह की पत्रिकाएं निकलती, लेकिन पहले ऐसे नहीं था। तो वो अपने तरह की पहली ऐसी पत्रिका थी जो सिर्फ बच्चों के लिए निकाली गई थी। संकर्ष वीकली में बड़ा साहब और मेम साहब शिक्षक नियमित नियमित कार्टूनों में बड़े लोगों की खोखली दुनिया पर हास्य व्यंग को बहुत पसंद किया गया। मतलब क्या होता है, जो बड़े बड़े रिच लोग होते हैं अमीर, तो उनकी ऊपर से देखने में लाइफ बड़ी अच्छी लगती है, लेकिन अंदर से उन लोगों की लाइफ बहुत खोखली, मतलब रिश्ते उन लोगों के बहुत ही कमजोर होते हैं। तो ये कार्टूनों के माध्यम से उस पत्रिका में बड़े लोगों की छवि के ऊपर व्यंग करते थे, उनकी खोखली जिंदगी के ऊपर व्यंग करते थे। तो ये सब चीजें जो हैं वो बहुत ही जल्दी फेमस होने लगी। लगभग 25 साल पहले इन बड़े लोगों को उनके हाल पर छोड़कर शंकर बच्चों की ओर झुक गए। तो शुरू शुरू में तो उन्होंने इनके ऊपर छापा, लेकिन इन्होंने बहुत जल्दी ही उन लोगों पर लिखना और छापना बंद कर दिया। अब इनका फोकस सीधे किसके ऊपर आ गया था? बच्चों की तरफ आ गया था कि अब ये बच्चों के ही लिए सब कुछ करना चाहते थे। उन्हें लगा ये सुंदर प्यारे प्यारे भोले भाले बच्चे कितने उपेक्षित हैं, क्यों ना इनके लिए, इनकी खुशी के लिए ही काम किया जाए। तो जब उन्होंने अपने आसपास छपने वाले पत्र पत्रिकाओं को देखा तो उन्होंने देखा कि बच्चों के लिए तो इसमें ज्यादा कुछ निकलता ही नहीं कि बच्चों के अंदर इंटरेस्ट जागे कि वो पढ़ें और जानें। तो होता है ना, हम लोग बोलते हैं कि बच्चों में पेपर पढ़ने की हैबिट होनी चाहिए, लेकिन ये नहीं होती है। तो उस कंडीशन में क्या है कि बच्चों के पढ़ने लायक भी तो मटेरियल उसके अंदर होना चाहिए। अब बच्चों को राजनीति नहीं पता, ठीक है, आसपास हो रही बहुत सी चीजों के बारे में नहीं पता होता, तो वो उनको बोर करने लगता है। तो ये सबसे अच्छा तरीका उनको समझ में आया कि ये उपेक्षित वर्ग है, यानी बच्चों का उस समय जो वर्ग था वो उपेक्षित था, यानी कि उनके ऊपर कोई ध्यान नहीं देता था कि उनके लिए भी कुछ छपना चाहिए। उन्होंने ध्यान दिया और उन पे बहुत सारी चीजें छापी और बनवाई, जो करी भी, आयोजित भी करी, जो अभी हम आपको आगे बताएंगे। कलाकार तो भाविक होते हैं, बच्चों के प्रति उनके मन में जो प्रेम उमड़ा तो वे उन्हीं के ख्यालों में डूबते चले गए। उन्होंने पहली बार संकर्ष वीकली द्वारा 1948 में बाल चित्रकला प्रतियोगिता का विचार लोगों के सामने रखा। तो जब इन्होंने शुरू करा संकर्ष वीकली करवा छपवाना जो, तो उसमें उन्होंने उसी के जरिए जो है बच्चों की एक चित्रकला प्रतियोगिता आयोजन करने के बारे में छापा। अब सोचिए ये कब की बात है, 1948, यानी कि जब हमारा देश आजाद हुआ था उसके जस्ट एक साल बाद की बात है। और संकर्ष वीकली तो उससे पहले ही छपने लगी थी, 1946 से पहले ही। तो ये क्या हुआ कि उन्होंने तब चित्रकला का विचार रखा और उसे संकर्ष वीकली में छापा, और ये विचार जो है लोगों के द्वारा बहुत ज्यादा पसंद किया गया, क्यों-, क्योंकि बच्चों के क्षेत्र में ये कोई चीजें होती ही नहीं थी। तो अब उनके विचार में अब ये चीज नई शुरू हो रही थी और सभी पेरेंट्स हों या जो भी हो, सभी ने अप्रिशिएट किया इस विचार को। विचार नया था, बच्चों के हित के लिए, हित का, इसलिए लोगों ने उसे बहुत पसंद किया। ये विचार नया था क्योंकि उससे पहले ऐसा विचार कोई रखा नहीं गया था, इसलिए नया था। और दूसरा ये बच्चों के हित में था तो इसलिए सबका पसंद करना लाजमी सी बात थी। उस समय देश के प्रधानमंत्री और बच्चों के प्यारे चाचा नेहरू को भी ये विचार अच्छा लगा। उस समय हमारे प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। तो क्या हुआ, उन्नीस सौ उनचास में पहली अंतर्राष्ट्रीय बाल चित्रकला जो है, चित्रकला प्रतियोगिता हुई। पहली, याद रखिएगा, अंतरराष्ट्रीय थी, वो राष्ट्रीय नहीं थी, अंतरराष्ट्रीय थी, मतलब उसमें विभिन्न देशों के लोग भी आने वाले थे। 1950 में संकर्ष वीकली के बाल विशेषांक में श्री नेहरू ने लिखा था, अनेक देशों के बच्चों को, बच्चों की यह फौज अलग-अलग भाषा वेशभूषा में होकर भी एक जैसी ही है। यानी कि अगर हर देश के बच्चे आके यहाँ इकट्ठा हो जाएं, वो अलग-अलग भाषा बोलेंगे, अलग-अलग वेशभूषा में होंगे, लेकिन ये एक ही फौज है, वो बच्चे हैं और बच्चे सबके प्रिय होते हैं। तो वही चीज थी कि यहाँ पर बच्चे होंगे तो वो सिर्फ एक ही नजर से देखे जाएंगे। फौज का मतलब क्या, वो सिर्फ एक नजर से देखे जाएंगे कि वो सिर्फ प्यारे प्यारे और भोले भाले से बच्चे हैं। अनेक देशों के बच्चों की यह फौज अलग-अलग भाषा वेशभूषा से होकर भी एक जैसी ही है। कई देशों के बच्चों को इकट्ठा कर दो, वह या तो लड़े खेलेंगे या लड़ेंगे, और यह लड़ाई भी खेल जैसी ही होगी। मतलब अगर हम बच्चों को इकट्ठा करते हैं तो वो कुछ तो खेलेंगे, कुछ आपस में बहस या लड़ाई होने लगेगी, लेकिन ये लड़ाई भी एक खेल जैसी होती है, वो बड़ों जैसी लड़ाई नहीं होती है, वो भी एक खेल जैसी ही लड़ाई होती है बच्चों के बीच में। रंग, भाषा या जाति पर कभी नहीं लड़ेंगे, शंकर पिल्ले का उद्देश्य भी यही था। मतलब भी जाति पात, रंग, भाषा, इन सब पे वो कभी भी नहीं लड़ेंगे जैसे बड़े लोग लड़ते। उनकी लड़ाई बहुत ही मासूमियत भरी होती है, बड़ों की लड़ाई जैसी नहीं होती। यही उद्देश्य के साथ शंकर पिल्ले जी ने इस प्रतियोगिता के आयोजन को महत्व भी मतलब सोचा और आगे बढ़ाया भी था।
संसार भर के बच्चों को निकट लाना था। इसके बाद हर वर्ष शंकर वीकली के बाल विशेषांक निकलते रहे। हर वर्ष यह प्रतियोगिता होती रही और उसमें भाग लेने वाले बच्चों की संख्या भी बढ़ती रही। तो मतलब जब एक बार हुआ तो उसके बाद हर साल ये प्रतियोगिताएं आयोजित होती रही और हर साल इन बच्चों के आने वाले बच्चों की संख्या बढ़ती ही जा रही थी। पहले थोड़े, फिर थोड़े, फिर थोड़े, जैसे जैसे लोगों को हर साल पता चलता था और उनकी संख्या बढ़ती ही जा रही थी। शंकर चित्रकला प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए ढाई साल से सोलह साल के बच्चे भारत के स्कूलों में तैयारी करते रहते। मतलब भारत के जो स्कूली बच्चे थे वो कहाँ से ढाई साल से लेके सोलह साल तक के बच्चे जो हैं वो उस प्रतियोगिता में भाग ले सकते थे और उस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए अपने स्कूलों में पूरा साल तैयारी करते थे ताकि उस प्रतियोगिता में भाग ले सके, उनकी ड्राइंग्स अच्छी हो सके। तो ये होता था। भारत के बाहर भी लगभग सौ देशों के बच्चे हर वर्ष अंतर्राष्ट्रीय बाल चित्रकला प्रतियोगिता में भाग लेते हैं। अभी भी ऐसा होता है। सन 1970 में यानी 1970 में 103 देशों के कुल एक लाख नब्बे हजार बच्चों ने इस प्रतियोगिता में भाग लिया था। तो 1970 में उस समय कितने लिए थे? एक लाख नब्बे हजार, लगभग दो लाख, दो लाख में करीबन दस हजार बच्चे ही, ही कम थे। 18 देशों के 22 बच्चों ने नेहरू स्वर्ण पदक जीता। तो जो अगर बाहर देशों से आए थे उसमें से 18 देशों के लोगों ने, बच्चों ने 22 बच्चों में नेहरू स्वर्ण पदक जीता था और कुल चार सौ बयासी पुरस्कार दिए गए थे टोटल। ये उन्नीस नाइनटीन सेवेंटी की बात हो रही है, मतलब टोटल पुरस्कारों की संख्या थी चार सौ बयासी, फोर हंड्रेड एटी टू, जिनमें से 50 पुरस्कार लेखन के लिए और शेष चित्रकला के लिए थे। मतलब लेखन के लिए जैसे निबंध प्रतियोगिता, कविता प्रतियोगिता, तो 50 जो है वो लेखन के लिए थे और बाकी सभी जो हैं वो चित्रकला संबंधी पुरस्कार थे। अब देखिए इसमें जो भी इंपॉर्टेंट है इन सबको आपको ध्यान रखना है, चार सौ बयासी पुरस्कार और 50 पुरस्कार लेखन में। तो ये ऐसी पॉइंट्स हैं जिन्हें आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ये आपके चैप्टर्स के बीच में से आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए इनको ध्यान से करके अपनी बुक्स में अंडरलाइन कर लीजिएगा कि ताकि आपको ध्यान रहे। हमेशा जब भी आप चैप्टर पढ़ते हैं, कुछ भी होते हैं, कुछ भी हाईलाइटर्स ले लीजिए या कलर पेंसिल आती है ना, कलर पेंसिल्स, उससे आप अंडरलाइन कर लो। तो ये चीज़ ये रहती है कि ये इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ें हमें याद रखनी है। तो जब भी आप चैप्टर, आपका एग्जाम होगा, आप चैप्टर रीड करोगे तो ये सब चीज़ें हाईलाइटेड आपके दिमाग में बहुत जल्दी बैठ जाएंगी।
नेहरू जी जब तक जीवित रहे इस वार्षिक पुरस्कार वितरण समारोह में मुख्य अतिथि बने रहे। तो मतलब जब तक वो रहे वो हमेशा चीफ गेस्ट की भूमिका में यहाँ आते रहे और बाल लेखकों और बाल चित्रकारों के साथ तस्वीरें खिंचवाते रहे। बच्चों की प्रतिभा के विकास में उनकी भी गहरी रुचि थी, क्योंकि इसीलिए तो बोलते हैं चाचा नेहरू के बर्थडे वाले दिन को हम लोग इसीलिए तो चिल्ड्रंस डे मनाते हैं, बाल दिवस मनाते हैं, क्योंकि चाचा नेहरू को भी बच्चों से बहुत प्यार था। इसीलिए शंकर पिल्लई इस कार्य को उन्होंने प्रोत्साहन भी दिया और सरकारी सहायता भी मिली, क्योंकि वो बच्चों को बहुत प्यार करते थे। इसीलिए शंकर पिल्लई ने जब ये विचार रखा तो उसको बढ़ाने के लिए उनको इंकरेज भी नेहरू जी ने किया और जो भी सरकारी सहायता लग सकती थी वो सरकारी खजाने से शंकर पिल्लई जी को मुहैया भी कराई गई थी। आज नई दिल्ली के चिल्ड्रंस बुक ट्रस्ट बाल पुस्तकालय गुड़िया घर एक नया हॉबी सेंटर है। मतलब आज बच्चों के लिए ये एकदम हब है, वो लोग पहुंच जाते हैं तो उन्हें बहुत अच्छा लगता है। गुड़िया घर है, चिल्ड्रंस बुक ट्रस्ट है और बाल पुस्तकालय है, तो वहां पर बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं और ये सभी then जो है हमारी keshav shankar pillai जी की द्वारा है। शंकर ने जिस तरह सभी देशों की सुंदर कलापूर्ण गुड़ियों की खोज की, उसी तरह बच्चों के लिए विश्व भर की चुनी हुई हजारों पुस्तकों का भी एक संग्रह किया। तो गुड़ियों के साथ साथ उन्होंने पुस्तकें भी जो है इकट्ठा की और उनका संग्रहालय बनवाया था। उनका स्थापित किया हुआ चिल्ड्रन बुक ट्रस्ट हर वर्ष बहुत सारी पुस्तकों का प्रकाशन भी करता है। तो उन्होंने एक बुक ट्रस्ट स्थापित किया था जो आज भी चल रहा है और हर वर्ष वो बच्चों के लिए बहुत सारी पुस्तकों का प्रकाशन करता है। इन पुस्तकों में भारत की लोक कथाएं, पौराणिक कथाएं, पंचतंत्र और हितोपदेश की कहानियां तथा ज्ञान विज्ञान की कहानियां भी होती हैं। इनकी छपाई का स्तर बहुत ऊंचा है। तो आप ध्यान दीजिए, जो ये पुस्तकें छपती हैं इसमें भारत की लोक कथाएं होती हैं। लोक कथाएं मतलब जगह जगह अलग अलग कथाएं जो हैं वो प्रचलित होती हैं। <coughs> सॉरी, हर जगह की अपनी कुछ कथाएं होती हैं, तो उसी तरीके से ये यहाँ के भी कथाएं प्रचलित रहती हैं तो वो उसमें छपती रहती हैं। पौराणिक कथाएं मतलब हमारे पुराणों से रिलेटेड जो रहती हैं, हमारे जो पुराण हैं, ग्रंथ हैं, उनसे रिलेटेड जो कथाएं रहती हैं वो भी छोटी-छोटी तौर पर छपती हैं। पंचतंत्र और हितोपदेश, पंचतंत्र हम लोगों ने पता है, पढ़ा है, और जिनमें हमें कोई ना कोई सीख मिलती है हर कहानी के साथ में। और हितोपदेश यानी हितों की जो हम ध्यान, हमारा क्या हित है इसको ध्यान में रखते हुए कोई रिएक्ट करा जाए, इस पे बहुत सारी कहानियां छपती रहती हैं। ज्ञान विज्ञान की भी कहानियां होती, मतलब साइंस से रिलेटेड भी रहती हैं, जिनकी छपाई का स्तर बहुत ऊंचा है, मतलब वो बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में और अच्छी क्वालिटी में इन सब चीज़ों की छपाई की जाती है। भारत की संस्कृति की इन कहानियों को देश की सभी भाषाओं में प्रस्तुत करने की योजना है। तो अभी क्या चल रहा है कि भारत की ये संस्कृति देश के विभिन्न भाषाओं में भी प्रकाशित की जाएगी।
देश में छपाई का स्तर ऊंचा हो इसके लिए वे प्रशिक्षण कोर्स भी चलाते थे। तो वो चाहते थे कि भाई इसका प्रशिक्षण भी तो हो, छपाई कैसे हो। अगर आपने कहानियां कर दी, सारी चीज होएगा, तो छपाई के लिए भी तो लोगों को प्रशिक्षण की जरूरत है, ऐसे थोड़ी ना हर कोई छपाई कर सकता है, तो उसके लिए भी प्रशिक्षण केंद्र जो है वो चलाते थे। उन्नीस सौ चौवन में शंकर को हंगरी की एक गुड़िया उपहार मिली। अब देखिए 1954, अब गुड़ियों का संग्रह कैसे शुरू हुआ। उन्नीस सौ चौवन में शंकर को हंगरी की एक गुड़िया उपहार में मिली। वह गुड़िया इतनी सुंदर थी कि शंकर बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने विभिन्न देशों से ढेर सारी गुड़ियों को ला लाकर भारतीय बच्चों के लिए जमा करनी शुरू कर दी। तो वो एक गुड़िया ने उन्हें इतना ज्यादा प्रभावित किया कि वो जब भी किसी जगह जाते, वहां से जो गुड़िया उनको पसंद आती वो खरीदते, उनका कलेक्शन करते और वो भारत के बच्चों को दिखाने के लिए कलेक्ट करने लगे। जो आज भी कलेक्शन मौजूद है दिल्ली में गुड़िया घर के नाम से, जहां पर लगभग पांच हजार से ज्यादा गुड़ियों का कलेक्शन इकट्ठा है, जिसे हम सभी जाकर बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। पहले उन्होंने अपनी गुड़ियों के इस संग्रह को कई जगह प्रदर्शनियां लगाकर बच्चों को दिखाया कि मतलब जब कम मात्रा में थी तो वो गुड़ियां ले जाते थे और उनकी एग्जीबिशन लगाते थे और बच्चे आते थे देखने के लिए। जब गुड़ियों की संख्या बहुत ज्यादा हो गई तो जगह-जगह प्रदर्शनियों में उन्हें ले जाना मुश्किल हो गया। जब क्वांटिटी बढ़ने लगी तो इतनी सारी तादाद में गुड़ियों को ले जाना मुश्किल होने लगा। ऐसी कीमती गुड़ियों के खराब हो जाने का भी डर था। भाई ट्रैवलिंग के थ्रू क्या होता है, अगर ठीक से पैकेजिंग नहीं हुई तो वो खराब भी हो सकती हैं। तब शंकर के मन में एक गुड़िया संग्रहालय, संग्रहालय बनाने का विचार आया। मतलब आपको वहां पर एक संग्रहालय मतलब म्यूजियम, गुड़ियों का म्यूजियम बनाने की जो है एक विचार आया। देश की राजधानी में बना विशाल गुड़िया घर उनके उसी विचार का परिणाम है। जब उन्होंने ये चीज सोची तो बनाई भी और आज वो मौजूद है। ये उन्हीं का एक विचार था। गुड़िया घर में अब एक वर्कशॉप भी खोल दी गई है। मतलब गुड़िया तो है ही है, उसमें एक वर्कशॉप भी चलती है जहां भारतीय गुड़ियों के निर्माण होता है, निर्माण किया जाता है और फिर उन्हें विदेशी बच्चों को भेजा जाता है। हर साल उस गुड़िया घर को देखने वाले भारतीय बच्चों की संख्या एक लाख से अधिक होती है। यानी कि हर साल अगर काउंट किया जाए कि उसको बेच देखने के लिए कितने लोग आए हैं, तो करीबन हर साल उसको देखने के लिए एक लाख से ऊपर बच्चे आते ही हैं। यहाँ लगभग पिचासी देशों की प्राचीन और आधुनिक गुड़ियों का आकर्षक संग्रह है। अब देखिए पिचासी देशों की है, प्राचीन है और बहुत ही आधुनिक गुड़िया भी है। बहुत पुरानी गुड़िया भी है क्योंकि बहुत पहले से कलेक्ट की जा रही है, और आधुनिक इसलिए है क्योंकि अब बहुत समय बाद तक कलेक्ट करती रही चीज़। उन्नीस सौ चौवन ने उसके बाद से उन्होंने शुरू किया और बाद में जब तक वो जीवित रहे तब तक उन्होंने वो कलेक्शन जारी रखा। भारत के सभी राज्यों की गुड़ियां यहाँ एकत्रित हैं। अगर हम सभी राज्यों में जाएं तो वहाँ के पहनावे के साथ वहाँ की गुड़िया मिलती हैं, तो वो सभी कलेक्शन जो है वो वहाँ पर मौजूद है।
इनके माध्यम से बच्चे भारत के हर राज्य के और विदेशों के रहन सहन, तौर तरीकों, फैशन, वेशभूषा तथा रीति रिवाजों से परिचित हो जाते हैं। गुड़िया घर के कुछ प्रमुख आकर्षण भी हैं। हंगरी की ऊन काटती वृद्धाएं, टर्की की संगीतज्ञ टोली, स्पेन की प्रसिद्ध सांड से लड़ाई, जापान की चाय उत्सव और काबुली नृत्य किया, इंग्लैंड का राज परिवार और शेक्सपियर जैसे कवि, अफ्रीका के आदिवासी, भारत की सांस्कृतिक झांकियां और देश विदेश के बच्चों का कक्ष, चंद्र तल पर मानव। तो ये सिर्फ गुड़िया ही नहीं, इसके अलावा आप वहां पर ये सारी चीजें भी देख सकते हैं कि मतलब सिर्फ गुड़िया कलेक्शन होगा ऐसा नहीं, इसके अलावा इन सबको चीजों को जो भी यहाँ पे हम मेंशन की गई है ये सारी चीजें वहां पर मौजूद है जो एक आकर्षण का केंद्र है। ये गुणाएं इतनी आकर्षक हैं कि हंसती बोलती, काम करती, चलती फिरती सजीव सी लगती हैं। मतलब ये हमें वाकई सजीव से लगती हैं कि अभी जी के उठ के चल देंगी। बच्चे इनके बीच जाकर घंटों खो जाते हैं। इस संग्रहालय को एक दिन में अच्छी तरह देखा भी नहीं जा सकता और इसे कई बार देखने पर भी मन नहीं भरता। मतलब ये इतना बड़ा है कि इसको देखने के लिए एक दिन काफी नहीं है, और अगर हम इसको देख भी ले एक दिन, मतलब मान लीजिए हमने इसको एक दिन देखा फिर दूसरे दिन जाए, तो वो इतना आकर्षक है कि हमको, हमारा मन करता है कि हम बार बार वहां पर जाएं। बहुत ही सुंदर और आकर्षक गुणियों के कारण और वहां पर रखी मूर्तियों के कारण ये बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। बच्चों का भरपूर मनोरंजन हो और देश विदेश के बारे में उनकी जानकारी बढ़े, गुड़िया घर के स्थापना के पीछे शंकर का यही उपदेश था कि जो बच्चे हैं, गुड़िया कलेक्ट करने का मतलब ये था कि बच्चों के लिए आकर्षण का केंद्र होगा। बच्चे जब यहाँ आएंगे तो विभिन्न देशों की साज सज्जा, पहनावा और दूसरे देशों के बारे में जानकारी भी इससे एकत्र कर पाएंगे, जान पाएंगे ये दूसरों देशों के बारे में। बच्चों के विकास के लिए शंकर की अगली योजना थी आर्ट क्लब, हॉबी सेंटर चलाना, भारत के बच्चे नामक पुस्तकों की एक लंबी सीरीज निकालना और हर वर्ष छुट्टियों में तीन चार कैंप लगाकर सारे भारत में बच्चों को एक जगह मिलने का अवसर देना। तो ये गुड़ियों का संग्रहालय के अलावा भी वो बच्चों के लिए इतना सब आगे करना चाहते थे। अपनी इस योजना के वे बच्चों का जनतंत्र नाम देना चाहते थे। इस योजना को उन्होंने क्या दिया, बच्चों का जनतंत्र। यहाँ पे सिर्फ बच्चों के लिए और बच्चों का ही शासन रहेगा, मतलब यहाँ सिर्फ बच्चों के लिए ही रहेगा। इस तरह keshav shankar pillai अपने बाल प्रेम और कृतियों में ना सिर्फ भारत में बल्कि पूरे विश्व में विख्यात हो गए। दुनिया भर के बच्चों से उन्हें प्यार था तो देश विदेश के लाखों बच्चों का प्यार भी उन्हें मिला। तो यहाँ पर हमने एक व्यक्तित्व को जाना जो है वो है keshav shankar pillai. किस तरीके से उन्होंने बच्चों के बारे में कितना कुछ किया।
हमने जब इसके बारे में पढ़ा और जाना कि इतना ज़्यादा उन्होंने किया है, तो वाकई उनको उनका कार्य जो है वो प्रोत्साहित करने वाला है कि जो कार्य उन्होंने किया है उसको हम आगे बढ़ा सकते हैं। तो I hope आपने बहुत ही अच्छे व्यक्तित्व के बारे में जाना, क्योंकि हम सभी के अंदर हमेशा एक बच्चा जीवित ही रहता है, चाहे हम जितने बड़े हो जाएं। आज भी अगर हम गुड़िया देखेंगे तो उसको देखकर मन मचल ही जाता है। तो वो गुड़ियों का संग्रहालय हो, चाहे चित्रकला एक कार्टून भरी एक पुस्तक हो, हमें पढ़ने में आज भी मजा आता है। तो ये सबको हमारे देश में प्रचलित करने में सबसे बड़ा हाथ रहा keshav shankar pillai का। तो ये चैप्टर हमने समझा, इसके प्रश्न उत्तर लेकर थोड़ी देर में आपके सामने उपस्थित हो रहे हैं। Thank you, bye bye.